देख सकते हैं स्क्रीन में 12 वीक 2 डेज की प्रेगनेंसी में प्लेसेंटा राइट लेटरल वॉल में था। 18 वीक्स प्रेगनेंसी के दौरान प्लेसेंटा को लेकर आपने काफ़ी सारी वीडियोस देखी होंगी जिसमें बताया गया है कि प्लेसेंटा की जो दो मेन पोजीशंस होती हैं, जिसमें पहला होता है एंटीरियर प्लेसेंटा और दूसरा होता है पोस्टीरियर प्लेसेंटा। इनके थ्रू आप जान सकते हैं कि आपको गर्भ में लड़का है या फिर लड़की है। तो क्या वाकई ऐसा है कि पोस्टीरियर या फिर एंटीरियर प्लेसेंटा से आप समझ सकते हैं कि garbh me shishu लड़का है या फिर लड़की है? साथ ही दोस्तों, अपनी प्रेगनेंसी के टाइम की ये तीन रिपोर्ट्स मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी अपनी बेबी की, जिसमें मेरी प्लेसेंटा की क्या पोजीशन थी और क्या मुझे हुआ है, ये सब बातें मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ। तो मेरे साथ इस वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। नमस्कार दोस्तों, मैं पूजा स्वागत करती हूँ आपका अपने इस channel pregnancy tips and information में इस नई वीडियो के साथ। तो दोस्तों, सबसे पहले तो जान लेते हैं कि प्लेसेंटा होता क्या है। प्लेसेंटा दोस्तों, जिससे गर्भ में शिशु को ऑक्सीजन और जरूरी जो पोषक तत्व होते हैं वो मिलते हैं, जो कि शिशु के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। पैनकेक शेप का होता है जो कि गर्भाशय की दीवार में कहीं भी स्थित होता है। अगर ये प्लेसेंटा गर्भाशय के बाहरी हिस्से में है, यानी कि आपके पेट की साइड है और आपके पिछले हिस्से में जहाँ पे आपके स्पाइन कॉर्ड का हिस्सा जो होता है बैक साइड, वहां पे बेबी है, तो ऐसी पोजीशन को एंटीरियर पोजीशन कहा जाता है। और ऐसा माना जाता है कि जब आपकी एंटीरियर पोजीशन होती है, प्लेसेंटा आपका एंटीरियर होता है, तो उस टाइम पे आपके पेट में बेबी गर्ल होती है। और ठीक इसी तरीके से जब पोस्टीरियर प्लेसेंटा होता है, यानी कि प्लेसेंटा जो होता है आपकी बैक साइड में होता है और आपका बेबी जो होता है वो आपके पेट की साइड में होता है, इसे पोस्टीरियर प्लेसेंटा पोजीशन कहा जाता है। और ऐसे में चांसेस होते हैं कि आपके garbh me shishu जो होता है वो एक लड़का होता है। तो सबसे पहले तो दोस्तों आपको बता दूं कि महिला का जो एग होता है, जब वो निषेचित होकर गर्भाशय की दीवार में गिरता है तो वो दीवार में कहीं भी प्रत्यारोपित हो सकता है। लेफ्ट साइड में, राइट साइड में, आगे पीछे, ऊपर नीचे, कहीं भी वो प्रत्यारोपित हो सकता है। और जैसे जैसे गर्भ में शिशु का आकार बढ़ता है, यूट्रस का आकार भी बढ़ने लगता है और बेबी जब मूवमेंट करने लग जाता है तो मूवमेंट करते करते हो सकता है कि प्लेसेंटा अपनी स्थिति से कहीं और खिसक जाए। तो प्लेसेंटा जो पोस्टीरियर होता है, हो सकता है कि वो कहीं ना कहीं जाके हल्का फुल्का एंटीरियर हो जाए और जो एंटीरियर प्लेसेंटा होता है वो कहीं जाके पोस्टीरियर की तरफ आने लगे। तो प्लेसेंटा जो होता है ओवरऑल जो है प्रेगनेंसी के थ्रू अपनी स्थिति को बदलता रहता है। तो ऐसे में आप कैसे बता सकते हैं पोस्टीरियर प्लेसेंटा होगा तो आपके घर में शिशु लड़का होगा या फिर एंटीरियर होगा तो लड़की होगी, क्योंकि प्लेसेंटा की तो खुद की पोजीशन जो है वो स्टेबल नहीं होती है। तो ये सब बातें सिर्फ बेकार की है, इससे आपके गर्भ में शिशु के लड़का या फिर लड़की होने का कोई सबूत नहीं मिलता है और ना ही इसका कोई साइंटिफिक बेस है जिससे आप समझ सकते हैं कि हाँ पोस्टीरियर होने पे ये होगा और एंटीरियर होने पे ये होगा। अपनी प्रेगनेंसी को हेल्दी बनाइए और जो भी आपको भगवान दे उसमें खुश रहिए। तो दूसरी बात करते हैं दोस्तों, मैं अपने बारे में बताती हूँ। मेरी बेबी गर्ल है और ये उसकी रिपोर्ट्स हैं तीनों के तीनों। तो चलिए सबसे पहले मैं आपको दिखाती हूँ।
फर्स्ट रिपोर्ट ये आप देख सकते हैं, ये मेरी बारहवें हफ्ते की रिपोर्ट है जिसमें साफ साफ लिखा है कि placenta is right lateral wall, यानी कि जो मेरा प्लेसेंटा है वो लेटरल वॉल में है। ये बारहवें हफ्ते की रिपोर्ट है। इसी तरीके से ये दूसरी रिपोर्ट मैं आपको बताती हूँ जिसमें मेरा प्लेसेंटा जो है अठारहवें वीक में मेरी जो रिपोर्ट है इसमें पोजीशन दिखी है आप प्लेसेंटा की, प्लेसेंटा इज पोस्टीरियर। तो ये प्लेसेंटा जो है मेरा अठारहवें वीक में पोस्टीरियर प्लेसेंटा आ चुका था, जो कि प्रेगनेंसी के बारहवें हफ्ते में लेटरल वॉल में था। 33 वीक्स में आप देख सकते हैं प्लेसेंटा की पोजीशन यहाँ पे साफ साफ मेंशन है। प्लेसेंटा जो है मेरा यहाँ पे पोस्टीरियर है। अगर आपको ये ठीक से नहीं दिखा है तो मैं क्लियरली इसको अभी आपको मेंशन कर देती हूँ। आप देख सकते हैं स्क्रीन में 12 वीक 2 डेज की प्रेगनेंसी में प्लेसेंटा राइट लेटरल वॉल में था। 18 वीक्स 3 डेज में प्लेसेंटा पोस्टीरियर, और इसी तरीके से 33 वीक्स में आप देख सकते हैं ये जो प्लेसेंटा है ये पोस्टीरियर ही था। तो दोस्तों आपने देखा कि प्लेसेंटा की जो मेरी पोजीशन है वो पोस्टीरियर रही है। तो ऐसे में तो मुझे लड़का होना चाहिए था क्योंकि मेरा प्लेसेंटा जो था वो पोस्टीरियर था, लेकिन मुझे एक बहुत ही प्यारी सी बेबी गर्ल हुई थी। तो इस हिसाब से तो ये जो बातें हैं, ये जो कथन है, ये बिल्कुल निराधार है और मेरे टाइम पे तो बिल्कुल गलत साबित हुए हैं। इनका कोई अर्थ नहीं है, आप इनसे दूर रहें, अपनी प्रेगनेंसी को सेव करते हुए चलें और हेल्दी बनाने की कोशिश करिए। तो ये थी जानकारी दोस्तों। अगर अभी भी आपके मन में कोई सवाल है, कोई डाउट्स हैं इसे लेके, तो फास्ट रिप्लाई के लिए आप मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हैं या फिर कमेंट के माध्यम से भी मुझसे जुड़ सकते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग दोस्तों, फिर मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then stay happy, stay healthy.